नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
चीन ने हाल ही में तिब्बत के धर्मगुरु दलाई लामा से संपर्क किया। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट के मुताबिक दलाई लामा ने करीब एक हफ्ते पहले बताया कि चीनी नेताओं ने उनसे कांटेक्ट किया था। हालांकि उन्होंने ये नहीं बताया कि ऐसा कब हुआ और उनकी चीन से क्या बातचीत हुई। दलाई लामा ने कहा कि वो हमेशा बातचीत के लिए तैयार है। दलाई लामा ने भारत में रहकर तिब्बत की एक सरकार बनाई थी। इसे टीजीआईई कहा जाता है। हाल ही में इस सरकार की मंत्री नॉर्जिन डोल्मा जापान की यात्रा पर गई थी। वहां उन्होंने इस बात की पुष्टि की थी कि चीन अनौपचारिक तौर पर बैकडोर से दलाई लामा से बातचीत कर रहा है और ये बहुत जरूरी भी है। दलाई लामा अपने रहते हुए तिब्बत की समस्या का जो भी समाधान निकालेंगे उस पर हम सभी लोग सहमत होंगे। इससे पहले अपने जन्मदिन के मौके पर दलाई लामा ने कहा था कि चीन अब बदल रहा है और मैं उनसे बातचीत के लिए तैयार हूँ। तिब्बत की समस्या के हल के लिए जो मुझसे मिलना चाहते हैं वो आ सकते हैं। हम पूर्ण आज़ादी नहीं चाहते हैं। कई साल पहले हमने फैसला किया था कि हम चीन का हिस्सा बने रहेंगे। अब चीन को भी एहसास हो गया है कि तिब्बती लोगों की भावना बहुत मजबूत है, इसलिए अब वो उनसे डील करने के लिए मेरे पास आ रहे हैं। चीन में एथनिक पॉलिटिकल के एक्सपर्ट बेरी सॉटमैन ने पूरे मामले पर कहा, दलाई लामा अपनी उम्र की वजह से अब अलग-अलग देशों की यात्राएं नहीं कर सकते हैं। ऐसे में दोनों पक्षों के लिए ही बातचीत करना जरूरी हो गया है। तिब्बती सरकार के लिए दलाई लामा उनकी सबसे बड़ी ताकत है, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उन्हें पहचान दिलाते हैं। वहीं बीजिंग के लिए ये सही वक्त है, क्योंकि अभी दूसरे वैश्विक मुद्दों के चलते ज्यादातर देशों का ध्यान तिब्बत से हट गया है। तिब्बत काफी समय से पश्चिमी देशों के एजेंडे में नहीं है। एक्सपर्ट के मुताबिक चीन ये जानता है कि पश्चिमी देश तिब्बत के लिए जो कर रहे हैं उसका एक बड़ा कारण दलाई लामा है। ऐसे में आने वाले समय में तिब्बत में उनका दखल कम हो सकता है। सॉटमैन ने कहा, अगर चीन अपने पक्ष में नेगोशिएशन चाहता है तो ये उसके लिए दबाव बनाने का सही समय है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।